तो सभी को भाई गुड इवनिंग, मैं जुवेश कुमार स्वागत करता हूं आपका adda247 पर। तो चलिए आज के सेशन को शेयर ज़रूर करिएगा अगर आपको सेशन अच्छा लगता है। दीपक सेन गुप्ता, आपका कमेंट तो शो हो रहा है सर। ओके, तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं। जस्ट वन मिनट, मैं आपके कमेंट्स देखने के लिए कर लूँ। तो आज हमारा जो सेशन है ये साइंस पे बेस है, क्योंकि आपका जो dfccil का एग्ज़ाम है उसमें साइंस का सेक्शन भी आएगा। स्पेशली जनरल नॉलेज के से हटकर जनरल साइंस को मेंशन किया गया, तो यानी इस सेक्शन को भी हमें काफ़ी ध्यान से इस पर करना पड़ेगा। तो सभी का welcome है। चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को हम। ओके, के अरुण राठौड़ गुड इवनिंग, पंकज, बोनी आकाश। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, what is light year? तो लाइट ईयर क्या है? देखो, स्पीड ऑफ लाइट जो होती है ना in vacuum, speed of light, speed of light जो वैक्यूम में होती है वो होती है three into ten to the power eight metre per second. Okay, vacuum में स्पीड ऑफ लाइट सबसे ज़्यादा होती है। तो जो लाइट एक किसी डिस्टेंस को कवर करेगी वो विद इन वन ईयर, तो उसे हम लाइट ईयर बोलते हैं। ये डिस्टेंस की एक यूनिट होती है। एक लाइट ईयर में कितनी डिस्टेंस को कवर करती है लाइट? तो nine point four six into ten to the power fifteen metres को, कितनी? Nine point four six into ten to the power fifteen metres को आपका डिस्टेंस करते हैं। तो one light year, okay, space में जो हम डिस्टेंस को मेजर करते हैं वो लाइट में करते हैं। अच्छा, लेकिन लाइट ईयर डिस्टेंस की सबसे बड़ी लार्जेस्ट यूनिट नहीं है। डिस्टेंस की जो सबसे बड़ी लार्जेस्ट यूनिट है वो है parsec. Okay, parsec is the largest unit of distance. One parsec is equal to three point two six light year. एक जो पारसेक होता है three point two six light year के बराबर होता है। That means the total length in one parsec is three point zero eight into the ten to the power sixteen meters. Okay, and ये भी आपका स्पेस में यूज होता है। स्पेस में हम एक और यूनिट को यूज करते हैं जिसे हम एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बोलते हैं। Actually it is a distance between sun and earth, one astronomical unit. Okay, यानी अर्थ और सन के बीच में जो आपका डिस्टेंस होता है उसे एक खगोलीय इकाई यानी वन ए यू एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहा जाता है, जो आपका होता है one point five into ten to the power eleven metres, यानी पंद्रह करोड़ किलोमीटर। ओके, कितना? पंद्रह करोड़ किलोमीटर, वन पॉइंट फाइव। एंड एक यूनिट होती है फर्मी। ओके, फर्मी, फर्मी होती है ten to the power minus twenty eight metre, ten to the power minus twenty eight metre. तो फर्मी क्या होता है? <clears throat> ओके, आ, ओके, तो ध्यान रखिएगा, बिल्कुल बजरंगबली की कृपा, आप पार्सेक सही बता रहे हो। देखो वन दस की घात माइनस अट्ठाईस ये फर्मी होती है, तो पार्सेक जैसे दूरी की सबसे बड़ी इकाई है ना, फर्मी जो है दूरी की सबसे छोटी इकाई है, इट इज द स्मॉलेस्ट। ये आपकी क्या है, स्मॉलेस्ट यूनिट है, और ये आपकी डिस्टेंस की क्या है, लार्जेस्ट यूनिट है। ये आपकी क्या है, डिस्टेंस की लार्जेस्ट यूनिट है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को करते हैं। और सेशन को अगर अच्छा लगे ना तो सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। Which which element is used in electric stove? Electric heater हो गया, इलेक्ट्रिक स्टोव हो गया, तो कॉपर, इनवार, मैग्नेलियम, नाइक्रोम। जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर। बहुत इजी क्वेश्चन है वैसे तो, इसी टाइप का आएगा आपका कि आपको बताना है कि जो इलेक्ट्रिक स्टोव है उसमें हम कौन सा उसको यूज़ करते हैं। तो ध्यान रखिएगा <clears throat> नाइक्रोम इसका आंसर है। इलेक्ट्रिक हीटर हो गया, ओके, इलेक्ट्रिक हीटर हो गया आपका, इलेक्ट्रिक स्टोव होगा, उसमें हम नाइक्रोम को। अच्छा, जो कॉपर है ना, कॉपर जो है ना, first metal, first metal used by, used by man, okay, या ह्यूमन आप कह ले, <coughs> मानव द्वारा सबसे पहले अगर किसी मेटल को यूज किया गया था तो वो कॉपर था, ध्यान रखिएगा। अब हम पढ़ते भी हैं ना हिस्ट्री में, stone age, okay, copper age and then iron age. तो कॉपर जो है ना फर्स्ट मेटल था जो ह्यूमन ने यूज करा था, ओके जी हाँ। अगला, second pendulum is a pendulum which execute one oscillation in half second, three second, two second या नन ऑफ दीज। जल्दी से बताइएगा। Second pendulum is a pendulum which execute oscillation in a half a second, three second, two second या नन ऑफ दीज। तो जो सेकंड पेंडुलम होता है वो इस तरीके से होता है। देखो पेंडुलम जो होता है आपका ग्रेविटेशन पे वर्क करता है, ध्यान रखिएगा। सो यहाँ से यहाँ तक एक सेकंड और फिर यहाँ से यहाँ तक आपका एक सेकंड, यानी टू सेकंड का ये लेता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। ओके, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> What is the SI unit of magnetic flux? Magnetic flux की एसआई यूनिट क्या होती है, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। और आपको ध्यान रखिएगा, आपको ये भी बताना है कि टेस्ला किसकी यूनिट होती है, टेस्ला यूनिट, ओके, टेस्ला किसकी यूनिट होती है, हेनरी किसकी यूनिट होती है। तो देखो magnetic induction, okay, magnetic induction की जो आपकी यूनिट होती है, ओके, मैग्नेटिक इंडक्शन की वो आपकी होती है टेस्ला। टेस्ला करके इलॉन मस्क जिनकी स्पेस एक्स कंपनी भी है, टेस्ला करके इलेक्ट्रॉनिक कार भी है। हेनरी जो होती है, हेनरी आपकी electrical, electrical okay inductance, inductance की यूनिट होती है। और वेबर इस क्वेश्चन का आंसर है। मैग्नेटिक फ्लक्स की जो यूनिट होती है वो वेबर होती है। Ohm is the unit of resistance. Ohm किसकी यूनिट होती है? रेजिस्टेंस की यूनिट होती है। ओम किसकी यूनिट होती है? आपकी रेजिस्टेंस की यूनिट होती है। हम्म, आगे बढ़ते हैं। Energy is constitutionally created, okay, मैग्नेटिक इंडक्शन को ही मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी बोलते हैं, ठीक है। ये जो आपका कह रहा हूँ ना मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी, बिल्कुल सही, म-, इसे मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी भी बोलते हैं आपका। मैग्नेटिक इंडक्शन को मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी बोलेंगे, ठीक है। ये आप गलत नहीं बता रहे हो और ना ही मैंने गलत बताया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Energy continuously created in the sun due to the, मतलब जो आपका, इलेक्ट्रिक, uh, जो सन की एनर्जी का सोर्स है वो क्या है? ओके, सन की what is the source of sun's energy. और गाइस सेशन को यार शेयर और लाइक जरूर करिएगा। ओके, तो एनर्जी का सोर्स क्या है? तो वो क्या है आपका न्यूक्लियर फ्यूजन है। न्यूक्लियर फ्यूजन, कोई भी सन हो, सन हमारा क्या है, स्टार है, कोई भी स्टार हो उसकी एनर्जी का सोर्स क्या होता है, न्यूक्लियर फ्यूजन। हमारे सन में क्या है आपका, अगर देखें सन में 98% आपका हाइड्रोजन है और 2% आपका हीलियम है। तो हाइड्रोजन के दो एटम हीलियम में कन्वर्ट हो रहे हैं और ये आपका न्यूक्लियर फ्यूजन। ध्यान रखिएगा न्यूक्लियर फ्यूजन आपका हाइड्रोजन, हाइड्रोजन जो बॉम्ब होता है न्यूक्लियर फ्यूजन आपका उसमें भी यूज होता है, ठीक है। हाइड्रोजन बॉम्ब जो आपका वर्क करता है वो किस पे करता है, न्यूक्लियर फ्यूजन पे। हाइड्रोजन बॉम्ब को जो बनाया था 1950 में बनाया था एडवर्ड टेलर ने। किसने बनाया था? एडवर्ड टेलर ने 1950 में हाइड्रोजन बॉम्ब को बनाया था। न्यूक्लियर फ्यूजन, न्यूक्लियर फ्यूजन आपका किस पे वर्क करता है कि ये हो, इसे बोलते हैं नाभिकीय विखंडन, ये अनकंट्रोलेबल होता है। ये आपका nuclear reactor, okay, nuclear reactor में इसका यूज होता है। इंडिया में ध्यान रखिएगा, इंडिया में 7 न्यूक्लियर रिएक्टर है। और न्यूक्लियर बॉम्ब, ओके, न्यूक्लियर या एटम बॉम्ब हम जिसे हम बोलते हैं एटम बॉम्ब, ओके, उसमें इसे यूज करते हैं। न्यूक्लियर रिएक्टर का जो बनाया था सबसे पहले वो किसने बनाया था? एनरिको फर्मी ने बनाया था। न्यूक्लियर रिएक्टर सबसे पहले किसने बनाया था? एनरिको फर्मी ने बनाया था। जो जो मैं चीज़ लिख रहा हूँ ना उन्हें आप साथ साथ नोट करते चलिएगा, ठीक है। मैं फ्लो फ्लो में काफ़ी सारी चीज़ें मैं लिखता चला जाता हूँ, तो आप उन्हें साथ साथ नोट करते जाइएगा, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगी, ठीक है। तो जरा ध्यान रखिएगा। न्यूक्लियर रिएक्टर का डिस्कवरी किसने करी थी? एनरिको फर्मी ने करी थी। एटम बॉम्ब, एटम बॉम्ब की जो डिस्कवरी है वो किसने, मतलब डिस्कवरी तो नहीं, इन्वेंशन बोलेंगे, ओके, तो वो किसने करी थी? ओपनहाइमर ने करी थी। किसने करी थी? ओपनहाइमर ने आपका एटम बॉम्ब की इन्वेंशन करी थी, ओके। <clears throat> ओके ओके ओके, आ, एक सेकंड दीपक, मैं आपका देखता हूँ क्या आपका रीज़न हो रहा है, जस्ट मिनट। ओके लाओ, अब अब जरा देखो, अब अब दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। <clears throat> ओके <clears throat> ओके हम्म ओके, अब जरा देखो, आ, ये हो गया आपका एटम बम। अब ध्यान रखो इलेवेंथ ऑफ मई 1998 को ना इंडिया ने क्या करे थे, फाइव न्यूक्लियर ब्लास्ट करे थे। तो ये हम नेशनल टेक्नोलॉजिकल डे के तौर पे हम सेलिब्रेट करते हैं, नेशनल टेक्नोलॉजिकल डे के तौर पे हम सेलिब्रेट करते हैं। अभी आने वाला है ना eleventh of May, national technological day के तौर पे हम सेलिब्रेट करते हैं। न्यूक्लियर कोई भी रिएक्शन हो उससे आपका क्या बनता है, रेडियो एक्टिविटी। तो रेडियो एक्टिविटी की जो डिस्कवरी थी वो किसने करा था, हेनरी बेक्यूरल ने करा था। किसने करा था, हेनरी बेक्यूरल ने। ओके, बेक्यूरल ने रेडियो एक्टिविटी की डिस्कवरी करी थी। तो यहाँ पे देखो मैंने आपको कितनी सारी चीज़ें बताई हैं। ओके, आई होप आप लोगों ने कि भाई nuclear fusion, nuclear fission, radio activity और आर्टिफिशियल रेडियो एक्टिविटी के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, हम गामा रेज का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं, गामा रेज का। अब ये जो जो क्वेश्चन है ना, ये वाला, ये जो आपके सामने भी दिख रहा है, ये थोड़ा ना मोशन का क्वेश्चन है और थोड़ा सा ये वैसा है, displacement divided by the time interval displacement occurs is termed as, कि जब टाइम इंटरवल में देखा जाता है, दरअसल ये डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ होता है। ओके, डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ होता है। ओके, तो आपका जो डिस्प्लेसमेंट होगा, देखो फ्रीक्वेंसी तो होगा ही नहीं, ठीक है, ओके, फ्रीक्वेंसी तो आपका होगा ही नहीं, और ध्यान रखिएगा एवरेज एक्सेलरेशन तो होता ही नहीं है कुछ, ठीक है, एवरेज एक्सेलरेशन तो होता ही नहीं है। जब भी आपका डिस्टेंस का देखा जाता है वो किसके साथ, अगर आप डिस्टेंस को देखोगे, ठीक है, आप डिस्टेंस को टाइम के साथ देखोगे ना तो उसका एवरेज वेलोसिटी होगा ना, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा ना, एवरेज। हाँ, आज इंटरनेशनल लेबर डे है। What is the mass of earth, earth का मास कितना है? ओके, अर्थ का मास कितना है, तो अर्थ का मास आपका कितना, five point nine nine seven two kilogram, यानी five point five. Okay, mass of earth या डेंसिटी ऑफ अर्थ आप देखें, <clears throat> अगर देखा जाए तो डेंसिटी ऑफ अर्थ, अगर आपसे पूछ लिया जाए what is the density of earth, तो डेंसिटी ऑफ अर्थ कितनी होगी बताओ जल्दी से। डेंसिटी ऑफ अर्थ, ऐसे डेंसिटी ऑफ वाटर भी निकाला जाता है, डेंसिटी ऑफ अर्थ भी निकाला जाता है। डेंसिटी ऑफ अर्थ जो है आपका क्या है, 5.51 ग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ये डेंसिटी ऑफ अर्थ है, ठीक है, यानी इसी के बेसिस पे आपका वजन निकाल सकता है। ओके, <clears throat> आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं अगले, और गाइस सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। और अगर बात करें सन, तो सन का जो है ना अर्थ से 3.3 लाख टाइम्स डेंस है, तो यानी सन कितना भारी है अर्थ से, 3.3 टाइम्स लाख टाइम्स भारी है सन, ठीक है।
ओके, दो फ्लैट मिरर अगर 60 डिग्री के एंगल पे रखे हुए, दो फ्लैट मिरर अगर 60 डिग्री के एंगल पे रखे हुए हैं और उनके बीच में एक कैंडल को जलाया जाता है, उनके बीच एक कैंडल को जलाया जाता है, तो उनके बीच आपका, आ, तो उनके बीच कितनी इमेजेस बनेगी? ओके, उनके बीच कितनी इमेजेस बनेंगी? तो ध्यान रखिएगा आपका कि इसके लिए एक नंबर ऑफ इमेजेस अगर हमें फाइंड करनी हो, नंबर ऑफ इमेजेस को हमें अगर इस तरीके से फाइंड करना हो तो ध्यान रखो इसके लिए एक फार्मूला है 360 बाई थीटा, ठीक है, माइनस वन। ये फार्मूला हमेशा यूज करेना, 360 बाई थीटा माइनस वन। तो अगर आप देखो 360 बाई 60 माइनस वन, ओके, तो आप इस तरीके से देखोगे तो 5 आंसर आ जाएगा आपका। क्या आ जाएगा? 5 आंसर आ जाएगा। ओके जी हाँ, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं। एक पेंडुलम घड़ी है, यानी पेंडुलम वाली, जो आपकी किससे है? स्टील रॉड से बनी हुई है। तो अगर हम उसे टेम्परेचर, तो वो स्लो कब होगी? ठीक है, यानी ये पूछा है कि वो स्लो कब होगी, तो टेम्परेचर राइजेस मून पे ले जाने पर या पोल पे ले जाने पर। ओके, अब बताओ वो कब धीरे चलेगी? मतलब आपको पूछा एक पेंडुलम की घड़ी है जो स्टील रॉड की बनी है, भाई टेम्परेचर राइज करने पे तो जाहिर सी बात है टेम्परेचर जब बढ़ता है आपका जो होता है ना लेंथ है उसकी इंक्रीज हो जाएगी, तो डेफिनेटली वो क्या हो जाएगी? स्लो हो जाएगी। मून पे ले जाएँगे तो भी स्लो होएगी। मून पे ले जाएँगे स्लो क्यों होगी? क्योंकि मून पे आपका ग्रेविटेशन अर्थ के मुकाबले वन बाई सिक्स है और पेंडुलम आपका ग्रेविटेशन पे वर्क करता है, ठीक है। फिर taken from equator to pole नहीं, अगर हम देखें अर्थ ना, अर्थ इस तरीके से है, ठीक है, अर्थ का ये वाला डायमीटर देखो ना तो ये आपका 12,756 किलोमीटर है और ये वाला डायमीटर अर्थ का देखोगे तो वो आपका 12,714 किलोमीटर है। तो अर्थ ना पोल्स पे थोड़ी चपटी है और आपको पता है मैग्नेटिक फील्ड यानी ग्रेविटेशनल फोर्स इस तरीके से निकलता है, तो पोल्स पे तो ग्रेविटेशन ज़्यादा है। ओके, जो हमारी स्मॉल जी की वैल्यू होती है ना, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जिसे गुरुत्व हम बोलते हैं, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, वो आपका पोल्स पे पूरा 10 हो जाता है। तो पोल्स पे जाने पे तो आ, पेंडुलम की स्पीड है ना इंक्रीज हो जाएगी, स्पीड जाने के पेंडुलम की स्पीड क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो इस हिसाब से देखा जाए आपका ये वाला स्टेटमेंट तो रॉन्ग होगा, ये वाला आपका स्टेटमेंट सही होगा, तो देन आपका only B is the right answer. Very good Asif, बहुत सही। चलिए, formation of rainbow, dispersion of light and a coin appears raised when placed in a through filled with water.
तो इसमें से रिफ्रैक्शन का एग्जाम्पल कौन सा है? ओके, तो रेनबो क्या रिफ्रैक्शन से बनता है, डिस्पर्जन ऑफ लाइट, या ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? जल्दी से बताइएगा, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा और सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करिएगा। Okay mister Tripathi, Devyan Tripathi, okay option number three answer होगा इसका, आसिफ। देखो डिस्पर्जन ऑफ लाइट क्या होता है? डिस्पर्जन ऑफ लाइट कि लाइट ना जब एक सफ़ेद प्रिज्म, कोई वाइट लाइट को अगर हम प्रिज्म में से निकालें तो वो सेवन रंग में क्या हो जाती है आपकी, डिवाइड हो जाती है। क्या होती है? सेवन रंग में क्या हो जाती है, डिवाइड हो जाती है। लेकिन होता तो इसमें रिफ्रैक्शन ही है ना, बेंड तो होती है ना, तो ये तो ऑब्वियसली ऑप्शन नंबर टू तो होगा इसमें। ओके, ऑप्शन नंबर टू तो ऑब्वियसली होगा। अब ऑप्शन नंबर टू है, ओके ऑप्शन नंबर टू तो होगा। अब रेनबो, रेनबो में भी आपका रिफ्रैक्शन होता और आपका ये भी, तो ऑप्शन नंबर वन टू थ्री इसका डी ऑप्शन होगा इसका। ओके, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका। नहीं, क्रैक डिफेंस एग्जाम इसका आंसर ऑप्शन वन टू थ्री तीनों होंगे। अब वो आपको कंसेप्ट, क्योंकि अगर देखो ये वाटर मॉलिक्यूल है रेनबो का, देखो तो वाटर मॉलिक्यूल में जब आपका लाइट रे एंटर होगी वो होगी तो बैंड, तभी तो वो सेवन रंगों में बटेगी ना, तो इस वजह से रेनबो भी बनता है सर। ओके, इस वजह से आपका रेनबो भी बनता है। ओके हाँ, फिर strongest force in the nature, प्रकृति में सबसे मजबूत बल कौन सा है? Electrical force, gravitational force, nuclear force, magnetic force, what will be the answer? और सेशन को ना शेयर और लाइक जरूर करेगा। आ, जल्दी से बताओ, strongest force in nature, strongest force in nature, electrical force, gravitational force, nuclear force, magnetic force, क्या होगा इसका आंसर? और सेशन को लाइक और शेयर जरूर करेगा। हम्म, इसका आंसर <clears throat> न्यूक्लियर फोर्स। ओके, आसिफ ने इसका आंसर दिया न्यूक्लियर फोर्स, जो कि बिल्कुल सही है। बिल्कुल अगर देखा जाए नेचर में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स आपकी जो है, स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स आपकी न्यूक्लियर फोर्स है, और वीकेस्ट, सबसे जो कमजोर बल है, वीकेस्ट फोर्स आपकी क्या है, ग्रेविटेशन फोर्स। अगर ये ग्रेविटेशनल फोर्स स्ट्रॉन्गेस्ट हो गई ना तो अर्थ तो फिर सन के साथ चिपक जानी चाहिए जाके, क्योंकि ये ग्रेविटेशन क्या है, एक दूसरे को बांध के रखता है ना, एक दूसरे से मिलते तो नहीं है, तो ये वीकेस्ट फोर्स है। ओके, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, absorption of ink by blotting paper involves viscosity of ink, capillary action phenomena, diffusion of ink through blotting और साइफन एक्शन। जल्दी से बताइएगा, absorption of ink by blotting paper. Okay, blotting paper द्वारा स्याही का अवशोषण क्या होता है? सिंपल, अगर आप आ, कोई पेपर को अगर डालोगे तो उसमें अगर तो वो अपने आप ऊपर आ, आ जाता है ना, इंक ऊपर पहुंच जाती है ना।
इस, इसी का एक एग्जांपल है, मोमबत्ती जो जलती है तो वैक्स जो जाता है या लालटेन या दिया जो जलता है तो वो कैपिलरी एक्शन होता है। क्या होता है? Capillary action. और इसमें भी आपका कौन सा होता है? एडेसिव फोर्स होती है, कैपिलरी एक्शन। और इसमें भी आपका क्या होता है? एडेसिव फोर्स होता है। अगला question, what is the SI unit of pressure? Okay, what is the SI unit of pressure? Okay, SI unit क्या है प्रेशर की, एटमॉस्फेरिक प्रेशर की। ओके, जल्दी से बताओ what is the SI unit of pressure. Okay, जो आपका जूल है ये तो आपको पता है एनर्जी की यूनिट होती है, ठीक है। जूल तो आपकी किसकी यूनिट होती है? एनर्जी की यूनिट होती है। ओम आपको पता है किसकी यूनिट होती है? रेजिस्टेंस की यूनिट होती है, रेजिस्टेंस की यूनिट होती है। नॉट जो होता है ना, स्पीड होती है ये, ओके, लेकिन ये स्पीड हम किस में मेजर करते हैं? आपका सी में, समुद्र में जो स्पीड है उसको हम किससे करते हैं? आपका नॉट से। एक्चुअली एटमॉस्फेरिक प्रेशर पास्कल दिया हुआ है, लेकिन इसका जो वैसे एटमॉस्फेरिक प्रेशर की जो यूनिट होती है ना वो क्या होती है? बार होती है, ठीक है। क्या होती है? बार। एटमॉस्फेरिक प्रेशर को हम जो मेजर करते हैं वो हम किससे करते हैं? एक इंस्ट्रूमेंट होता है, इसका नाम होता है बैरोमीटर, बैरोमीटर से। और इस बैरोमीटर में हम बार में इसे कैलकुलेट करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला question, the branch of <clears throat> okay, the branch of science herpetology deals with the study of, okay, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। जैसे study of fish, okay, study, इन पे भी क्वेश्चन आता है कि भाई फला फला को क्या बोला जाता है, स्टडी ऑफ फिश, तो फिश की स्टडी को हम बोलते हैं शायद इक्थियोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इक्थियोलॉजी। स्टडी ऑफ फिश को हम क्या बोलते हैं? इक्थियोलॉजी, ठीक है, इक्थियोलॉजी बोलते हैं। Study of insect, okay, insect, study of insect, इसे एंटोमोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं स्टडी ऑफ इंसेक्ट को? एंटोमोलॉजी, एंटोमोलॉजी बोला जाता है, ठीक है, एंटोमोलॉजी। अब स्नेक्स हो और या एम्फीबियन हो, एम्फीबियन होते हैं जो पानी और अर्थ दोनों, यानी वाटर एंड अर्थ दोनों पे रहते हैं, जल और थल उभयचर बोलते हैं। और रेप्टाइल्स, इनकी जो स्टडी है इन्हें हर्पेटोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हर्पेटोलॉजी बोलते हैं। इनकी जो स्टडी होता है इसे हम क्या बोलते हैं? हर्पेटोलॉजी। फिर इसी तरीके से कई सारी स्टडी हैं, जैसे आपका जो फंजाई है, फंजाई फंगस जिसे हम बोलते हैं, फंजाई की जो स्टडी है इसे हम बोलते हैं मा-, माइकोलॉजी, माइकोलॉजी बोलते हैं, ठीक है।
इसी तरीके से एक आपका होता है एल्गे। ओके, एल्गे, एल्गे की स्टडी को हम बोलते हैं फाइकोलॉजी। एल्गे की स्टडी को हम क्या बोलते हैं? फाइकोलॉजी बोला जाता है। अब अगर हम बॉडी ऑर्गन्स की बात करें तो ब्लड की जो स्टडी होती है, ब्लड, ब्लड की स्टडी को हम बोलते हैं हेमेटोलॉजी, हेमेटोलॉजी। अच्छा, आपकी जो किडनी होती है ना, किडनी, किडनी में एक जो सेल होती है किडनी की, उसे हम बोलते हैं नेफ्रॉन। तो जो किडनी की जो स्टडी होती है ना, किडनी की, बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है, इसे हम नेफ्रोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नेफ्रोलॉजी हम इसे बोलते हैं। आपका जो लिवर होता है, लिवर, लिवर की जो आपकी स्टडी होता है उसे क्या बोलते हैं? हेप्टोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Hepatology. Liver, hepatitis disease liver से ही, तो हेप्टोलॉजी ऐसे ध्यान रखिएगा। फिर आपका जो मसल्स है, मसल्स, मसल्स की स्टडी को हम बोलते हैं, मसल्स की स्टडी को हम बोलते हैं मायोलॉजी, मायोलॉजी। ये कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लिखवा रहा हूँ। हम मल्टी सेलुलर ऑर्गन, ऑर्गेनिज्म है, हमारे बहुकोशिकीय जीव हैं, तो कई सारे जो सेल हैं अगर वो एक तरीके से एक जैसी प्रॉपर्टी रखते हैं उन्हें हम बोलते हैं टिश्यू। तो जो टिश्यू की स्टडी होती है, जो टिश्यू की स्टडी होती है उसे हम बोलते हैं हिस्टोलॉजी। उसे हम क्या बोलते हैं? हिस्टोलॉजी उसे कहा जाता है। तो ये कुछ आपको मैंने लिखवाया है, I hope आपको ये समझ आया होगा। दिमाग के को, ओके, दिमाग की क्या न्यूरोलॉजी, क्योंकि नर्व सेल होती है। आगे बढ़ते हैं। माइक्रोवेव ओवन में माइक्रोवेव ट्यूब जो यूज करते हैं वो किसकी बनी होती है? एक कॉम्बिनेशन ऑफ कोलेस्ट्रॉन और मैग्नेट्रॉन ट्यूब। कोलेस्ट्रॉन और मैग्नेट, दरअसल माइक्रोवेव में हम दोनों ही का ही यूज करते हैं, कॉम्बिनेशन ऑफ कोलेस्ट्रॉल लॉन और मैग्नेट्रॉन ट्यूब। जो माइक्रोवेव्स होती है ना, माइक्रोवेव्स, इन्हें माइक्रोवेव्स इसलिए कहा जाता है, ये पहली तो बात ये क्या होती है, आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती हैं। <coughs> क्या होती है ये? आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, हम्म, इनका जो आपका वेवलेंथ होता है ना वो ten to the power minus two metre से भी कम होता है। इनका जो वेवलेंथ होता है ten to the power minus two metre से भी कम होता है। इसी वजह से इन्हें माइक्रोवेव बोला जाता है। इसी वजह से इन्हें क्या बोला जाता है? माइक्रोवेव बोला जाता है। जी हाँ बिल्कुल। अगला, to keep drink at same temperature for quite some times, okay, the wall of thermos bottle are coated with. देखो जो हीट का ट्रांसफर है ना, यहाँ पे आपको मैं बता दूँ, हीट का जो ट्रांसफर होता है वो थ्री टाइप से होता है, ठीक है, थ्री टाइप से होता है। एक होता है आपका कंडक्शन, मेटल्स जो होते हैं ना वो कंडक्शन के प्रोसेस से गर्म होता है। इसमें क्या होता है ना कि मीडियम के पार्टिकल को डिस्टर्ब नहीं करा जाता और हीट का ट्रांसफर होता है। अगर सपोज करो ये एक लोहे की रॉड है और मैं केवल ये वाली टिप को हीटअप करूँ तो पूरा रॉड गर्म हो जाएगा, तो ये आपका कंडक्शन होता है। फिर दूसरा होता है आपका कन्वेक्शन। कन्वेक्शन, कन्वेक्शन होता है मीडियम के पार्टिकल्स को डिस्टर्ब करना होता है। जैसे अगर आप सर्दियों में नहाने के लिए पानी की रॉड लगाते हैं तो पानी की रॉड लगाते हैं तो क्या होता है, आ, जो नीचे का पानी होता है वो ठंडा हो जाता है, ऊपर का पानी गर्म होता है, तो पूरी बकेट के पानी को गर्म करने के लिए उसे मिक्स करना पड़ता है, तो गैसेस और लिक्विड में कन्वेक्शन होता है। फिर एक होता है आपका रेडिएशन। रेडिएशन से सबसे ज़्यादा हीट लॉस होता है, ठीक है। रेडिएशन अर्थ और सन के बीच में तो वैक्यूम में कोई मीडियम है ही नहीं, तो अर्थ की जो हीट, सन की जो हीट आती है अर्थ तक, वो रेडिएशन से होता है, और रेडिएशन से ही सबसे ज़्यादा क्या होता है, हीट लॉस होता है। तो थर्मस में इस रेडिएशन को रोका जाता है और इसके लिए एल्यूमिनियम पेंट का यूज़ किया जाता है। नहीं, सिल्वर लेयर का नहीं, एल्यूमिनियम पेंट का यूज़ किया जाता है, सिल्वर नहीं होता, एल्यूमिनियम पेंट का। Okay, on adding salt, okay, on adding salt in the water, okay, the boiling point and freezing point, जल्दी से बताइएगा। On adding, okay, on adding salt, okay, on adding salt in water, ठीक है, इन वाटर, तो क्या होगा जल्दी से बताओ। On adding salt in water, boiling point and increasing point, okay, तो जल्दी से बताओ क्या होगा। Okay, on adding salt in water, boiling point क्या होगा, इंक्रीज होगा बॉइलिंग पॉइंट या डिक्रीज होगा? जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होगा, डिक्रीज होगा? Okay, if you add salt into into the water, तो जो है ना बॉइलिंग पॉइंट है, ओके, वो इंक्रीज होगा। ओके, वो क्या होगा, इंक्रीज होगा। बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, इंक्रीज होगा। और जो आपका फ्रीजिंग पॉइंट है वो क्या होगा, आपका डिक्रीज होगा। ओके, बॉइलिंग पॉइंट आपका इंक्रीज होगा एंड फ्रीजिंग पॉइंट आपका क्या होगा, डिक्रीज होगा। ओके, इंक्रीज होगा, इंक्रीज होगा, ऑप्शन नंबर, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका इंक्रीज बॉइलिंग पॉइंट। और फ्रीजिंग, अच्छा इसमें फ्रीजिंग पॉइंट भी पूछा तो फ्रीजिंग पॉइंट आपका डिक्रीज होगा, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर होगा। I don't know why आप इसका आंसर ए क्यों दे रहे हो। चलो अच्छा, important nuclear fuel available in abundance, लेकिन इंडिया के पास टेक्नोलॉजी नहीं है इस फ्यूल को यूज करने की। ये आपका थोरियम है और ये केरला में आपका है, इसका इसका जो सबसे ज़्यादा आपका रिजर्व है वो कहाँ पे है, केरला में। अगला क्वेश्चन, हेयर ब्रश जो होता है हेयर शेविंग, शेविंग के लिए करते हैं ना, अगर हम उसे वाटर में डिप करते हैं और वापस निकाल दें तो, तो उसके जो सारे, अ, जो हेयर्स होते हैं या जो सारे स्ट्रैंड होते हैं वो एक दूसरे से चिपक जाते हैं। तो वो ऐसा क्यों होता है? ओके, वो ऐसा क्यों होता है, जल्दी से बताइएगा। The hair of shaving brush clingings together when removed from water due to surface tension, viscosity, elasticity या फ्रिक्शन। ओके, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। Option number A B C D, जल्दी से बताओ इसका क्या होगा। What will be the answer of this question. और गाइस सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा, सेशन को शेयर और लाइक करते हुए जरूर चलिएगा। जल्दी से बताओ बेटा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। A hair brush, okay, viscosity, अच्छा viscosity, the air brush of shaving, तो भाई ये तो सरफेस टेंशन, यस, उनके बीच क्या होता है, सरफेस टेंशन को क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ओके, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, आ, कि आपको क्या बताना है, स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ मिल्क हम किससे मेजर करते हैं। Specific gravity of milk is measured by which thing. जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ मिल्क हम कैसे मेजर करते हैं। एंड गाइस सेशन को शेयर और लाइक जरूर करिएगा। ओके, तो देखो विस्कोसिटी मीटर से तो हम, अ, विस्कोमीटर से तो विस्कोसिटी, विस्कोसिटी ही मेजर करते हैं। हाइग्रोमीटर से हम ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी को मेजर करते हैं, ठीक है। हाइड्रोमीटर से तो हम ह्यूमिडिटी को मेजर करते हैं। और ओडोमीटर से हम क्या यूज़ करते हैं, ठीक है, ओडोमीटर से हम क्या यूज़ करते हैं। ओडोमीटर आपकी बाइक वगैरह में लगा रहता है, ओडोमीटर ना आपकी बाइक वगैरह में लगा रहता है। हम इससे डिस्टेंस को मेजर करते हैं। किसको मेजर करते हैं, डिस्टेंस को मेजर। और आपका हाइड्रोमीटर से स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ मिल्क को यूज करते हैं, ठीक है। एक लैक्टोमीटर भी होता है, ठीक है। लैक्टोमीटर में ना हम, अ, फैट कंटेंट को मेजर करते हैं, ओके। अच्छा जरा देखते हैं, अ, which of the following use in आपका ओवन में कौन सी यूज होती है। तो ऑब्वियसली ओवन में आपका माइक्रोवेव यूज होती है। यूवी रेज जो होती है ना, ये हम पहले एक्वागार्ड वगैरह आता था ना, तो वाटर प्यूरीफायर के तौर पे यूज होती थी, वाटर प्यूरीफायर, क्योंकि बैक्टीरिया को मार देती थी वाटर प्यूरीफायर के, ओके, वाटर प्यूरीफायर के तौर पे इसको यूज किया जाता था। और एक्सरे का तो आपको यूज पता है कि भाई सीटी स्कैन जो आजकल कोरोना में कराना पड़ता है, एक्सरे वो आपका होता है। रेडियो वेव आपका दो टाइप्स की होती है, एक होता है short radio waves, short radio waves, और एक होती है लॉन्ग रेडियो वेव्स, और दोनों का ही हम कम्युनिकेशन और ब्रॉडकास्ट में इनका यूज करते हैं। ओके, ओके, दोनों का ही हम कम्युनिकेशन और ब्रॉडकास्ट में करते हैं।
प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर बेस्ड है ये। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर तो इसका एक दो ही मिले, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर बेस्ड है ये। Okay, splitting of colour, different colour of light into a prism, reflection of light नहीं, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट कैसे हो जाएगा? Okay, dispersion of light, diffraction of light या रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। तो आपका देखो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट क्या है कि भाई लाइट जो रे आई वो इस तरीके से टकरा के चली गई। डिस्पर्जन ऑफ लाइट होगा कि भाई प्रिज्म में से जब एक लाइट, सफ़ेद लाइट को जब पास करा जाता है, जब वो प्रिज्म से बाहर आती है तो सेवन रंग्स में आपका डिफ्लेक्ट हो जाए। डिफ्रैक्शन क्या होता है कि अगर लाइट को अगर हम स्टॉप करते तो उसके कोनों से वो आपका क्या होता है, इवेड होने लगती है। रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या होता है? रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट है कि जब लाइट रे आपका एक रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में एंटर करती है तो उसको डिफ्लेक्ट हो जाती है। वो क्या होती है? डिफ्लेक्ट। तो इसका आंसर होगा diffraction of light, sorry dispersion of light, option number B. Yes Pankaj, option number B ही इसका आंसर है, बी। ओके, आई होप आप लोग मेरी बात को समझ रहे हो और गाइस सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। ओके, चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। Which among the following waves are used in communication by artificial satellite? अब इतने आर्टिफिशियल सैटेलाइट जो होते हैं उनको हम कौन से, मतलब कम्युनिकेशन उनसे जो करते हैं वो कौन से वेव्स को यूज़ करते हैं? माइक्रोवेव्स, रेडियो वेव्स और what will be the answer? जल्दी से बताओ आंसर क्या होगा इसका। Okay, what will be the answer of this question? जल्दी से बताओ क्या होगा इसका आंसर। देखो हमारे एटमॉस्फेयर में ना एक लेयर है, हमारे एटमॉस्फेयर में एक लेयर है जिसका नाम है आयनोस्फीयर। आयनोस्फीयर, तो आयनोस्फीयर से क्या होता है ना, जितनी भी हम रेडियो वेव छोड़ते हैं ना वो टकरा कर दोबारा अर्थ पे वापस आ जाती हैं, ठीक है। इसी वजह से रेडियो वेव का हम कम्युनिकेशन में तो यूज़ करते हैं, ठीक है, कम्युनिकेशन में तो यूज़ करते हैं और आपका रेडार में भी यूज़ करते हैं। किस में करते हैं? रेडार में। लेकिन जब सैटेलाइट, अब सैटेलाइट तो एटमॉस्फेयर के पार है, तो सैटेलाइट के लिए हम किसका यूज़ करते हैं? माइक्रोवेव्स का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं? माइक्रोवेव। ना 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 ना, रेडियो वेव्स जो आंसर दे रहे हैं गलत है आंसर, माइक्रोवेव आंसर है इसका। इसका आंसर है माइक्रोवेव। हम्म, ऐसा लग रहा होगा ना रेडियो वेव्स होगा, लेकिन रेडियो वेव्स तो टकरा कर वापस आ जाती है आयनोस्फीयर से। ओके, आपका वायरलेस, आपका मोबाइल फ़ोन, आपका जो है ये आपका रेडियो वेव्स पे चलता है, लेकिन आपका माइक्रोवेव से आपका सैटेलाइट का चलता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। ओके, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। और सबमरीन जो होती है, ओके, सबमरीन, हो गया आपका फैदोमीटर हो गया। ओके, फैदोमीटर, फैदोमीटर एक इंस्ट्रूमेंट है जिससे डेप्थ ऑफ सी को मेजर किया जाता है। किसको मेजर किया जाता है? डेप्थ ऑफ सी को मेजर किया जाता है। और सबमरीन हो गया या आपका, इसमें हम यूज़ करते हैं अल्ट्रासोनिक वेव्स, जिसे हम सोनार बोलते हैं, ठीक है। सोनार एक्चुअली में क्या होती है? अल्ट्रासोनिक वेव्स होती है, अल्ट्रासोनिक वेव्स होती हैं। एंड गाइज सेशन अगर अच्छा लग रहा हो ना तो सेशन को ना यार लाइक ज़रूर करो। अगर सेशन अच्छा लग रहा हो ना तो सेशन को लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। और, अ, जनरल साइंस हो गया, हिस्ट्री ऑफ रेलवे जी के। अब मंडे को ना dfccil की हिस्ट्री पे हम चर्चा करेंगे, ओके, क्योंकि ये आपके उस एग्जाम में आएगा ना। Which among the following types of coal produce most heat, यानी को-, सबसे ज़्यादा हीट कौन सा कोल प्रोड्यूस करता है भाई? जिसमें जितना ज़्यादा कार्बन होगा वो उतनी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करेगा। तो ये होता है आपका एंथ्रेसाइट। एंथ्रेसाइट में आपका 98 टू, अ, 99% आपका क्या होता है? कार्बन होता है। तो ये हाई क्वालिटी का होता है। ये क्या होता है? हाई क्वालिटी का या हाई ग्रेड कोल होता है। ये हाई क्वालिटी का कोल होता है। लिग्नाइट में आपका 90 टू 92% आपका क्या होता है? कार्बन होता है। तो ये आपका लो क्वालिटी का माना जाता है। ये आपका क्या माना जाता है? लो क्वालिटी का कोल माना जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगला question, what is absolute temperature? सबसे पहले तो ये देखना पड़ेगा एब्सोल्यूट टेम्परेचर क्या होता है। तो एब्सोल्यूट टेम्परेचर क्या होता है? एब्सोल्यूट टेम्परेचर क्या होता है? इसे हम बोलते हैं जीरो केल्विन। इसे हम क्या बोलते हैं? Zero kelvin. Okay, zero kelvin पर आपका जो होता है ना minus two seventy three point five degree Celsius temperature होता है। इससे, इससे ज़्यादा कोई चीज़ ठंडी नहीं हो सकती, इससे ज़्यादा कोई चीज़ ठंडी नहीं हो सकती। खैर इसे हम आर्टिफिशियल तौर पे भी नहीं प्रोड्यूस कर सकते, ना ही ये नेचुरली हमें पाया जाता है। ये एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, मानी गई है। इस जीरो केल्विन पे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट, कोई भी एलिमेंट या कोई भी मैटर है ना, उसमें इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट भी रुक जाती है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, इलेक्ट्रिक, अ, अ, सेमीकंडक्टर में इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा। रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा। ओके, जब इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट ही नहीं होगी तो रेजिस्टेंस तो क्या होगा भाई, करंट जो सप्लाई होगा वो इलेक्ट्रॉन्स के द्वारा ही तो होगा। जब इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट ही नहीं है तो क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट होगा। और जो कंडक्टेंस है, ओके, कंडक्टेंस है जो, वो आपकी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। कंडक्टेंस जो है वो आपकी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। आप लोग उल्टा आंसर कर रहे हो, आप लोग उल्टा आंसर कर रहे हो, समझ रहे हो? ओके, विनीता माथुर, सत्यरंजन रे, पंकज, अमृता, शिवम, सौरभ राज, <clears throat> समझ आ गए?
ओके, तो आपकी इनफाइनाइट हो जाएगी, ठीक है। हाई मतलब, मतलब उसे हाई का तो एक लिमिट होता है ना, जैसे माउंट एवरेस्ट है, माउंट एवरेस्ट आपका कितनी हाइट पे है, आपका 8848 मीटर्स पे, तो वो एक हमें उसकी लिमिट पता है ना। अब वो कितना रेजिस्टेंस होगा तो हमें इसके बारे में जानकारी नहीं होगी, तो इसी वजह से इनफाइनाइट को यूज़ किया जाता है। Okay, very good. And guys do share and like this session. I hope आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। आगे बढ़ते हैं। Uh, when a light wave passes, okay, when a light wave passes from air to glass, okay, यानी that means rarer to denser medium light ray, uh, enter कर रही है, so उसका कौन से वेरिएबल इफेक्ट होंगे? Wavelength, frequency, velocity, frequency, velocity, wavelength, frequency या वेवलेंथ, वेलोसिटी। जो ओके, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का answer. When light wave passes from air to glass, the variables affected are wavelength, frequency, velocity, velocity and frequency, wavelength and frequency, wavelength and velocity. What will be the answer of this question? Okay, now answer this. क्या होगा इस क्वेश्चन का answer? When a light wave passes from air to glass, variables affected are wavelength, frequency, velocity. Okay, hmm, तो ध्यान रखना, आसिफ ने इसका आंसर एकदम सही दिया है, सूरज कुमार ने भी आंसर सही दिया है। सी ऑप्शन तो होगा ही नहीं। देखो कोई, कोई भी लाइट वेव हो, साउंड वेव हो, को, किसी भी टाइप की वेव हो, जब वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगी ना, उसकी हर चीज़ चेंज हो जाएगी एक्सेप्ट फ्रीक्वेंसी, आवृत्ति, ठीक है। फ्रीक्वेंसी को छोड़ के उसकी सारी चीज़ें क्या होंगी, उसकी स्पीड भी चेंज हो जाएगी, उसकी आपकी, उसकी आपके उसकी वेवलेंथ भी चेंज हो जाएगी, वेलोसिटी भी, वेलोसिटी स्पीड ही होती है। तो फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी एक्चुअली में क्या होता है, vibration per second, okay, vibration per second frequency होता है, और इसको हम हर्ट्स में मेजर करते हैं। किसमें करता है, हर्ट्ज में। Surjeet Singh good evening. Okay, a sudden fall in barometer indicates weather will be. अगर बैरोमीटर जिससे हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करते हैं, तो अगर उसमें बैरोमीटर में एकदम से, अ, मरकरी नीचे गिर जाए, यानी पारा नीचे गिर जाए, तो ये आपको बताता है कि भाई जहाँ पे बैरोमीटर की पोजीशन है वहाँ पे क्या है, लो प्रेशर है। अब जैसे ही लो प्रेशर होता है ना, तो अर्थ का एक इक्विलिब्रियम होता है नेचर का, तो लो प्रेशर में से क्या होगा ना, विंड मूवमेंट जो होती है ना अर्थ पे, वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर तक होती है, ठीक है। जो विंड मूवमेंट होती है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर होती है। तो अब अर्थ चारों तरफ से विंड इस तरफ फ्लो करने लगेगी, तो ये किसका होगा आपका, स्ट्रॉमी वेदर का। ओके, हम्म, ओके, ये क्या होगा, स्ट्रॉमी वेदर। हाँ, number of cycle per second, that is vibration per second, वही सिंपल वे में मैंने बताया। तो स्ट्रॉमी वेदर होगा, ठीक है। अर्थ पे जो मूव-, इसलिए तो तूफान आने से पहले थोड़ी सी खामोशी हो जाती है ना। ओके, Sun is visible to us few minutes before the sunrise. अब देखो जैसे यहाँ पे ये आपकी अर्थ है, दिस इज होराइजन, ये आपका क्या है, क्षितिज है। अब सन अगर यहाँ पे होगा, ठीक है, अब आपको पता है सन का जो, अ, सन की जो लाइट है वो सभी डायरेक्शन में है, और यहाँ पे अर्थ का क्या है, एटमॉस्फेयर है, यहाँ पे क्या है, अर्थ का एटमॉस्फेयर है। तो रेयरर मीडियम से जैसे ही डेंसर मीडियम में लाइट जाती है तो रिफ्लेक्शन हो जाता है, और जब सन आपका सेट हो रहा होता है तो यही कंडीशन होती है। तो सनराइज से टू मिनट्स अर्लियर और सनसेट के two minutes later, okay, early sunrise और अर्ली सनसेट और डिलेड सनसेट, ये हमारा रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के कारण होता है। किसके कारण होता है? रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के कारण। यानी आपका अर्ली सनराइज और डिलेड सनसेट आपका कैसे होता है, आपका रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के कारण होता है। किसके कारण? Refraction, not reflection, refraction. Scattering of light के कारण हमारा जो स्काई है वो ब्लू दिखाई देता है। ओके, स्काई है वो क्या दिखाई देता है, ब्लू दिखाई देता है। एंड गाइस इस सेशन को यार लाइक और शेयर कर दो, एटलीस्ट यार लाइक को 75 प्लस तो पहुंचा दो। ओनली आपके 8 लाइक्स की दरकार है, तो ज़रा सेशन को लाइक करके ज़रा 75 प्लस लाइक में पहुंचा दो फटाफट। बस इतना सा एक है, आपको इतने अच्छे क्वेश्चंस कराए हैं मैंने, तो इतना तो ज़रा करिए ज़रूर। चलो आगे बढ़ते हैं। Which of the following radiation are highest, has highest energy? तो ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव स्पेक्ट्रम होता है, ओके, ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम होता है, ओके ओके। तो ये तो सर मोहम्मद समदान, ये कल आपको हम बताएंगे, अभी तो मैंने वो नोटिफिकेशन इतना डिटेल वाइज नहीं पढ़ा है। पीडीएफ, यस पीडीएफ मिल जाएगा आपको, कमेंट सेक्शन में पीडीएफ ले लीजिएगा, ओके। तो देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव स्पेक्ट्रम जो होता है वो कुछ इस तरीके से होता है, जरा ध्यान से। सबसे पहले आपका आता है गामा रेज। गामा रेज की पेनिट्रेशन पावर सबसे ज़्यादा होती है, गामा रेज। गामा रेज का जो डिस्कवरी है वो हेनरी बेक्यूरल ने करी थी। किसने करी थी? हेनरी बेक्यूरल। गामा रेज को हम आर्टिफिशियल रेडिएशन को जनरेट करने के लिए करते हैं। गामा रेज के बाद आती है आपकी एक्स रेज। एक्स रेज को जो डिस्कवर करा था वो विलियम रॉन्टजन ने करा था, ठीक है, रॉन्टजन। अब गामा रेज के बाद आती है आपकी UV rays, okay, UV rays. UV rays जो है इनकी इनका जो डिस्कवरी थी वो रिटर ने करी थी, ठीक है। यूवी रेज के बाद आपका Gamma rays, X rays, UV rays. इसके बाद आपका आता है विजिबल रे। विजिबल रे के कारण हम आ, देख चीज पाते हैं, ये आपकी न्यूटन ने करी थी। विजिबल रे के बाद आपका आता है इंफ्रारेड, ठीक है। तो जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे तो आपका इंफ्रारेड और इंफ्रारेड के बाद आपका रेडियो वेव्स आता है, ठीक है। तो आपकी गामा रेज की पेनिट्रेशन यानी हाई एनर्जी होती है, तो गामा रेज तो ऑप्शन में नहीं है, एक्स रेज इसका आंसर होगा। अच्छा, इंफ्रारेड का जो है ना हम यूज़ टीवी रिमोट में करते हैं, ठीक है। टीवी रिमोट, ब्लूटूथ, ये हम इसमें किस में करते हैं, इंफ्रारेड में करते हैं। किस में करते हैं, इंफ्रारेड। तो सबसे ज़्यादा एनर्जी किस में होगी? ओके ओके रितेश रंजन, धन्यवाद सर। तो आपका इस क्वेश्चन का आंसर एक्सरे है, नंबर वन। अरे आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम देखना ना, ठीक है। और फाइव, और रेडियो वेव्स में भी दो वेव्स होती हैं, एक शॉर्ट रेडियो वेव्स, एक आपकी लॉन्ग रेडियो वेव्स होती हैं। ओके ओके, लास्ट क्वेश्चन आज का, पायरोमीटर। पायरोमीटर, सन का जो टेम्परेचर है 20 करोड़ डिग्री सेल्सियस है सन का टेम्परेचर है, और उसका सरफेस टेम्परेचर 6000 डिग्री सेल्सियस है। अब कोई ऐसा तो है नहीं है कि भाई वहाँ गया होगा थर्मामीटर लेकर चेक करके आया, तो रेडिएशन को डिटेक्ट करके टेम्परेचर जो बताता वो आपका क्या बताता, पायरोमीटर। तो पायरोमीटर आपका हाई टेम्परेचर को मेजर करता है। किसको मेजर करता है, हाई टेम्परेचर को। I hope आपको आज के सेशन में अच्छा लगा होगा, आनंद आया होगा। adda247 पर 77% ऑफ चल रहा है, इसका फ़ायदा उठाइए 77% ऑफ का, और इससे इसके लिए आपको यूज़ करना पड़ेगा कैपिटल यू वन नाइन वन। और ध्यान रखिएगा ये हमारे dfccil के बैचेज हैं, ओके, जूनियर एग्जीक्यूटिव डी सभी के लिए, तो आप इसे कर सकते हैं कैपिटल यू वन नाइन वन। एक चीज़ मैं आपको और दिखाना चाहता हूँ, अगर आप मेरे को आ, एक मिनट का समय अगर देंगे तो, तो आपको मैं बताना चाहता हूँ, अगर आप यूपीएससी असिस्टेंट कमांडेंट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, आपको पता है असिस्टेंट कमांडेंट के फॉर्म आए हैं, 5 मई लास्ट डेट है। आप इंडिया में कि डिफेंस फोर्सेस को अगर मन है तो ध्यान रखेगा, adda247 स्पेशलाइज आपके लिए एक बैच लाया है। ये इस बैच का नाम है कॉन्क्वेस्ट। आप adda247 की वेबसाइट पे जाइए और कॉन्क्वेस्ट आप टाइप करिएगा तो ये आपके सामने ये बैच आ जाएगा, ठीक है। ये हमारा स्पेशल बैच है डिफेंस के लिए, okay, CAPF conquest batch, okay. ये आपका परसों यानी मंडे से शुरू हो रहा है। मैं इसमें आपको हिस्ट्री और पॉलिटी पूरे डिटेल वाइज कराऊंगा, यूपीएससी लेवल की कराऊंगा, ठीक है। और इसी तरीके के आपको मैं सेशन कराता रहूँगा, और सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करिएगा। कल भी कोशिश करूंगा, कल मेरी डिफेंस अड्डा पे क्लास है, ध्यान रखिएगा। एक चीज़ आपको मैं बताऊंगा, कैपिटल यू वन नाइन वन अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो ओनली 1379 रुपीज़ में आपको ये बैच मिल जाएगा आज, ठीक है। और आप यूपीएससी सीएपीएफ की प्रिपरेशन कर सकेंगे। तो जल्दी ही आज ही इस बैच को ज्वाइन करिएगा। हाँ ओके, यस, एग्ज़ाम तक वो बैच कंटिन्यू होगा। और ध्यान रखिएगा, अगर आपको और जीके पढ़ना है तो कल ध्यान रखिएगा, कल डिफेंस अड्डा पर मेरी क्लास होगी, ठीक है। डिफेंस अड्डा, adda247 का एक और चैनल है डिफेंस adda247, आप उसमें आ सकते हैं। कल मेरी उसमें शाम को छः बजे, शाम को छः बजे डिफेंस अड्डा पर क्लास होगी, डिफेंस अड्डा, और ये आपकी मैराथन क्लास होगी जिसमें मैं आपको यूपीएससी लेवल के history, geography, polity, current affairs, defence exercise, इन सब के क्वेश्चंस कराऊंगा। तो गाइस सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेगा। मैं मिलता हूं आपसे कल फिर या परसों शाम को चार बजे। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, God bless you all, bye bye.